दोस्तो क्या आपको पता है कि एक लड़की की पेरों की लंबाई चार फीट चार इंच है यहां लोगों की लंबाई पाच फीट साड़े पाच फीट ही रहती है लेकिन इस लड़की की पेरों की लंबाई सिर्फ चार फीट चार इंच है और क्या आपको पता है कि और सांदर फेक्ट्स की बारिस होने वाली है तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के आखरी तक दोस्तों मैं आपको आज ऐसे सांदर फेक्ट्स बताऊंगा कि आपका दिल खोस हो जाएंगा चो लेट्स बिगिन पैक्ट नमबर वन टूथपिक्स से बनी हुई एक विसाल मूर्ती लार्जेज डिस्प्ले और टूथपिक स्कॉप्चर्स इसकूल में कला और एक्जिबिजन मज़ेदार होते हैं लेकिन क्या आप छोटे टूथपिक्स के एक गुच्छों से मूर्तिया बनाने की कलपना कर स लगता है तूथपिक्स से बनी हुई चीजों का एक एक एक्जिबिजन लगता है तूथपिक्स मूर्तियों के सबसे बड़े प्रदर्शन में 101 मूर्तिया है और इसे 15 मई 2014 को अमेरिका से स्टेन मुन्रों द्वारा बनाया गया था इस्टेन ने मूर्तियों और आकडों ब का आर्कडे ट्रेंफ फ्रांस में बुर्च खलीफा युएई का जैनी मोस्क माली का दपार्थिनन ग्रीस का ताजमाल इंडिया का और वाइट हाउस युएसे का इतनी सारी मूर्तिया इस बंदे ने सिर्फ टूथपिक की मदद से बनाई हुई है आप खुदी देख लीज एक सो बतीस देजमलाव आठ सेंटीमेटर चार फीट और 4.2 इंच और 132.2 सेंटीमेटर चार फीट चार इंच मापते हैं दुनिया की अब तक की पहली ऐसी महिला है जिसके पेर सबसे ज्यादा लंबे है और उपर का पोर्शन पेरों से छोटा है मतलब इसका एक पेर चार फीट साड़े चार इंच का है और दूसरा पेर चार फीट चार इंच का है एका तेरीना सबसे लंबी होने के बावजूद एक मॉडल भी है और इन्होंने एक रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया है और वहां 205.16 सेंटीमेटर मतलब 6 फीट 8.77 इंच की उचाई की पुष् देन किया क्योंकि वहां उन लड़कियों के लिए प्रेर ना बनना जाती है जो बहुत आस्वसीत है इसके घर में जितने लोग भी है ना उनकी हाइट भी 6.6 इंच मिनिमम है बहुत अमेजिंग फैमली है फैक नमबर 3 एक महिला कलाकार का सबसे पॉपुलर गाना मोस्ट स् in one week by female artist 31 अगस 2017 को समापत होने वाले सप्ता में टेलर स्विप्ट का गाना लॉंच हुआ था उस गाने का नाम था लुक वाट यू मेड मी डू यह गाने ने 84.4 मिलियन बार स्ट्रीम हुआ है सिर्फ एक हपते में वह भी 24 से 25 अगस 2017 को इस्पॉटिफाई पर ट्रेक को 8 मि पहले 24 गंटे में स्पॉटिफाई पर सबसे अधीग स्ट्रीम किये गए ट्रेक का रिकॉर्ड इसी गाने के नाम है और 43.2 मिलियन यूटूब दरस्यों के साथ इस गाने की वीडियो को 24 गंटे में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले वीडियो का रिकॉर्ड भी है क्या आपको बता है कि इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा इस्तमाल किये जाने वाला है है हाँ तो आपको बता दूग कि वो हैज लव है उसके बाद हैस फैसन और हैस फोटो अब दे डे थे पिछले कुछ वर्ष के दवरान हैस्टेग के लोक्रीता में सबसे ज़्यादा व्रद्दी देखी जा रही है अभी भी हैस्टेग लोगों सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है इंस्टाग्राम में यह इतना पॉपुलर हैस्टेग है फैक्ट नमबर फाइब लार्जेस्ट ट्रोपिकल रैंफोरेस्ट अमेजोन जो नौ साउथ अमेरिकी देशों तक फैला है और 6.24 और 6.56 मिलियन स्कूर किलेमेटर के बीच है और यहां दुनिया का सबसे बड़ा जंगल भी है और यह जंगल में सबसे ज़्यादा वारिस ह जाती है जो कि पूरे साउथ अमेरिका के लिए काफी है और यहां तरह तरह के जानवर बाया जाते हैं दुनिया का एक अकेला ऐसा जंगल है जहां सबसे जादा जानवरों की प्रजातिया पाई जाती है जैसे कि मैमल्स रेप्टाइल्स और बहुत सारे इंसेक्ट भी जो क एक हतेली पर आ जाती थी एकिन 4,097 किलोग्राम मतलब 9,032 पाउंड वजन वाले बाल के बारे में सुना है कभी आपने जोयल वाल जो की यूएस के है उन्होंने 13 नौमबर 2008 को फ्लोरिडा के एक लॉडर हील में दुनिया का सबसे बड़ा रबर बेंड वाल बाल बनाया ग इस का किया गया दा गेंड को बनाने के लिए टोटल 70,000,000,000 रबर बेंड का उपयोक किया गया था और इसे बनाने में चार साल लगे थे गेंड का नाम रखा था 1 tut 6最 7.000 लंबा है कैस видео इतना बड़ा रबर बेंड स्ब्स चुन्था रबवर बेंड कि मदद से बनाया एक क कर कहीं फेक दिया जाए तो इतनी जोर से जम करेंगा कि देखने वाले के होश उड़ जाएंगे फैक्ट नंबर सेवन इसमेलियस प्लांट मतलब सबसे गंदा इसमेल करने वाला प्लांट को कॉर्प्स लावर के नाम से भी जाना जाता है इस पेड में से कुछ ऐसी गेस निकलती है जो कि बहुत गंदी इसमेल करती है और इस गेस का नाम है एमोर्फो फैला टाइटेनियम और इसे टाइटन एरम भी कहते हैं यह सड़े हुए माज के बराबर एक बहुत दुरगंद इसमेल छोड़ता है जिससे 0.5 मिल मतलब 0.8 किलो मिटर दूर तक सूंगा जा सकता है लगबग 800 मिटर तक इस गंदी इसमेल को सूंगा जा सकता है इसलिए इसके आसपास कोई भी बटकना भी नहीं चाहता इतना गं मतलब 6.22 इंच की लंबाई तक खीच सकता है जिससे इसे स्कीन का रिकॉर्ड भी मिला हुआ है वह ऐसा करने में सक्षम है क्योंकि उसके पास एक अलग टाइप की स्कीन जो की रेर मेडिकल कंडिशन में आता है और इस बीमारी को एलर्स डैनलोस सिंड्रॉम कहते है इसके स जो इसकीन को मजबूत करता है और इसकीसिटी को मजबूत करता है उसके लिए ऐसी डिली तुचा और सीकन को स्वा कर पाना इजी होता है और यह इसी का फाया उठा रहा है इसके नाम भी एक खिताब है गिनिस भी को वर्ल्ड रिकॉर्ड में Fact No.9, सबसे अधीक दाज़ वाला जानवर, Land Mammal with the Most Teeth, South America में एक ऐसा जानवर रहता है, जिसके सव से भी ज़्यादा दाद होते है, एक गंदा सा जानवर जो आप देख रहे हो, इसका नाम है आर्मडीलो, और इसको प्रिंडों टेस मैक्जिमस भी कहते है, यह जनरली चीटिया और दीमक खाता है, सोचो इस जानवर के सव से भी ज़्यादा जाद है, Fact No.10, Smallest Dog Living, क्या आपने एक ऐसा कुत्ता देखा है, जो सिर्फ 3.8 इंच का है, मतलब 9.65 सेंटीमेटर का है, आप इसकुल में एक स्केल यूज करते थे ना, लाइन खीषने के लिए, वो भी 15 सेंटीमेटर के होती है, लेकिन एक कुत्ता 10 सेंटीमेटर से भी छोटा है, एक दिसंबर 2011 को यह कुत्ता एक लेडी के घर में पैदा हुआ था, इस लेडी के नाम था चिहुआ, एक कुत्ते का नाम नहीं है, यह लेडी का नाम है, और इस कुत्ते का नाम रखा था मिली, उसके बाद वेनिसा सेंबलेर ने इस कुत्ते को गोद ले लिया, वो बताती ही कि यह कुत्ता इतना चोटा था कि यह एक चमबच में फिट हो जाता था, और इसे दूद पिलाने के लिए वो आई ड्रोपर का इस्तिमाल करते थे, इतना चोटा था यह गिनिस बुक को वर्ल्ड रिकोर्ड में सामिल है, फैक्ट नमबर 11, क्या आपको बताए कि आल्टो 950 किलो का, 950 किलो का एक कद्दू, इतना बड़ा कद्दू हो भी कैसे सो सकता है, आप सो सकते हो एकरिकल्चर फाम में, जो कि एक आल्टो 800 के बराबर है, और कहें तो उससे ज़्यादा है, फैक्ट नमबर 12, क्या आप जिम के बहुत सोगीन है, जिम ट्रेनर ने तो आपको कई बार बोला होगा कि अरे यार सोया प्रोटिन का कुछ चीज़े खाओ, लेकिन मैं अगर बोलू कि अगर आपको दिन भर में एक लिटर सोया सॉस अगर खिला दिया जाए, तो आपकी मौत हो सकती है, एक लिटर देखा जाए तो वैसे कुछ होता नहीं है, एक लिटर में हम दूद पी सकते हैं, जूस पी सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, और हमको कुछ नहीं होता है, लेकिन सोया सॉस, अगर तुमने एक लिटर पी लिया, तो आपकी मौत हो जाएंगी, तो थोड़ा ध्यान से दोस्तो, फैक्ट नमबर 13, जब नुकलियर बॉम अगर कहीं फटता है, या फिर कहीं हाइडरोजेन बॉम कहीं फटता है, तो उसके चारो और रेडियो एक्टिव रेडियसन्स फैल जाते हैं, जो कि हम इंसान के दोरा तो मिटाना बहुत मुस्किल है, लेकिन अपनी दुनिया पे एक ऐसी चीज है जो वो रेडियो एक्टिव रेडियसन्स को भी खतम कर सकती है, और उस फूल का नाम है सूरज मुकी का फूल, सूरज मुकी का फूल में रेडियो एक्टिव वेस्ट को भी साफ करने की चंता रखता है, इतना इफेक्टिव है ये फूल और ये बहुत अच्छ डेट देखता है लेकिन अगर अपने को जैसे कहीं लेप देखना हो तो आग की मदद से देख सकते हैं नहीं कर सकता अपना पुरा सीर गुमा ना रथा है क्योंकि उसकी आखे करी मिलते रहेंगी मैं इसे ही मज़धार फैक्ट्स वाले वीडियो बनाते रहता हूं पुराने वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते जहां बहुत कुछ है आपको सीखने और समझने को